दालों में गिरावट थमने का नाम नहीं ले रही और उधर मध्य प्रदेश राज्य सहकारी विपणन संघ यानी मार्कफेड ने सरकारी गोदामों में से मूंग की नीलामी शुरू कर दी है। निविदा की शर्तों और प्रक्रिया पर विरोध और विवाद शुरू हो गया है। दरअसल मध्य प्रदेश में 16 से ज्यादा जिलों के गोदामों में मार्कफेड कुल एक लाख ग्यारह हजार मीट्रिक टन से ज्यादा साबुत मूंग की नीलामी कर रहा है। नीलामी में बेची जा रही मूंग समर्थन मूल्य पर रबी सीजन 2021-22 में ही उपार्जित की गई थी। मार्कफेड की नीलामी प्रक्रिया शर्तों को लेकर प्रदेश भर के व्यापारियों और मंडियों में असंतोष फैल रहा है। दरअसल नीलामी के साथ शर्त रखी गई है कि एक बार में एक ही लोट में गोदाम की पूरी मूंग का विक्रय होगा। जिन जिलों के गोदामों में मूंग का विक्रय हो रहा है, वहां सबसे छोटा लोट भी 128 मीट्रिक टन का है, जबकि सीहोर, हरदा, होशंगाबाद जैसे प्रमुख मूंग उत्पादक क्षेत्रों के गोदामों में लोट 2200 से लेकर इकहत्तर हजार मीट्रिक टन के हैं। व्यापारियों के अनुसार एक बार में इतनी मात्रा बेचे जाने की शर्त का सीधा लाभ बड़ी कंपनियों को मिलेगा। छोटे और मध्यम मिलर्स और कारोबारी सरकारी विक्रय की प्रक्रिया से खुद ब खुद बाहर हो जाएँगे, क्योंकि छोटे मध्यम मिलर्स के लिए इतना मूंग एक साथ उठाना संभव नहीं है। इसका असर होगा कि बड़ी कंपनियाँ लाभ उठाते हुए कम दामों पर मूंग खरीदेंगी। आगे भी बड़ी कंपनियों को ही सस्ते माल का लाभ मिलेगा। ऐसे में माना जा रहा है कि इस नीति के चलते मूंग की कीमतों में और दबाव बनता हुआ दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.